तो आज हम लोग देखेंगे कि तमाम पानी के फ़िल्टर जहाँ से आप लोग पानी भरने जाते हैं, वो किस तरह से काम करते हैं। तो चलें स्टार्ट करते हैं उसके हिस्सों से। सबसे पहले हमारे पास है टैप वाटर की टूटी, जहाँ से हम नलके का पानी लेते हैं, देन फ़ीड टैंक जहाँ उसे स्टोर करते हैं, फ़ीड पंप, ये है हमारे पास गेज जो कि बताते हैं कि प्रेशर कितना है, देन सैंड फ़िल्टर, उसका प्रेशर गेज, फिर कार्बन का फ़िल्टर, उसका प्रेशर गेज, फिर हमारे पास है वाटर सॉफ्टनर और उसका प्रेशर गेज। सबसे एंड पे आता है हमारे पास हमारे घर वाला फ़िल्टर जो कि हम घरों में भी यूज़ करते हैं। उसके बाद है एक प्रेशर स्विच, एक पंप, फिर एक भरा मेम्ब्रेन वाला फ़िल्टर जहाँ से सादा पानी भी निकलता है और मिनरल पानी भी निकलता है, फिर फ्लोमीटर और आखिर पे है हमारे पास एक स्टोरेज टैंक। तो चले देखते हैं इसके काम करने का प्रोसेस। सबसे पहले वहाँ नलका खोलेंगे और अपने पानी के टैंक को पानी से भर लेंगे ऐसे। उसके बाद ये पानी पंप के ज़रिए जाएगा सबसे पहले फ़िल्टर में, जो कि है सैंड फ़िल्टर, जहाँ से पानी के अंदर मौजूद छोटे छोटे तमाम चीज़ें, तमाम पार्टिकल, तमाम हशरात निकल जाते हैं। फिर जाता है कार्बन फ़िल्टर, जहाँ पानी के अंदर से स्मेल और कलर ख़त्म किया जाता है। उसके बाद आता है वाटर सॉफ्टनर, जो कि पानी के अंदर मौजूद तमाम तरह के साल्ट्स को रिमूव करता है ताकि पानी धोने और पीने के काम आ सके। उसके बाद हमारा घरेलू फ़िल्टर, जो उसमें मौजूद तमाम छोटी छोटी चीज़ों को निकालता है। ये प्रेशर स्विच सबसे पहले पानी को भेजता है आरओ पंप की तरफ और फिर ये आरओ पंप उस पानी को भरे फ़िल्टर यानी कि मेम्ब्रेन फ़िल्टर से गुजार देता है और इस मेम्ब्रेन फ़िल्टर से पानी में मौजूद छोटी छोटी सारी चीज़ें जो पानी में हल भी हो चुकी हैं वो भी रिमूव हो जाती हैं, वो भी निकल जाती हैं। उसके बाद वह साफ़ पीने का पानी नीचे से निकलता है और उसे हम लोग स्टोर कर लेते हैं अपनी टैंकियों में और ऊपर से मौजूद गंदा पानी हम ऊपर से निकाल कर तो ज़ाया कर देते हैं। सो ये है पूरा फ़िल्टर का प्लांट, जहाँ से आप लोग पानी भरते भी हैं और ये पानी आप पीते भी हैं। शुक्रिया। ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब करें और लाइक करना मत भूलिएगा।